सो गाइज आज के वीडियो में हम बात करेंगे misha character की एबिलिटी के बारे में। गाइज misha character अभी के टाइम पे free fire में ट्रेड पे चल रहा है, ये तो आपको पता होगा, क्योंकि गाइज आप लोग रैंक पुश करते हो तो शायद से आपको पता होगा कि बहुत सारे एनिमीज गाइज व्हीकल लेके आते हैं एंड गाइज उस व्हीकल पे हम जब भी एम करते तो एम हमारा नहीं होता एंड वो एनिमी हमें व्हीकल से उड़ा के चला जाता है। वो सब गाइज misha character की एबिलिटी के वजह से होता है। सो गाइज misha character का एबिलिटी आप लोग व्हीकल लेके सर्वाइव करते हो ना तो गाइज आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। जानने के लिए वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना and guys last step miss मत करना, क्योंकि इस वीडियो के अंदर मैं आपको ये भी बताऊंगा कि misha character के साथ आप लोग बेस्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन किस टाइप से सेट कर सकते हो। क्योंकि गाइज अगर आपका कैरेक्टर कॉम्बिनेशन अच्छे से सेट किया हुआ नहीं होगा ना तो गाइज आपका misha character कहीं ना कहीं अच्छे से वर्क नहीं करेगा, इसीलिए गाइज लास्ट स्टेप को मिस मत करना। सो चलो वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। सो गाइज सबसे पहले हम बात करते हैं misha character की एबिलिटी के बारे में। सो misha character का एबिलिटी आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, जिस टाइम भी आप लोग misha character के साथ व्हीकल चलाते हो ना तो व्हीकल का स्पीड 20% एक्स्ट्रा स्पीड इंक्रीज कर देगा misha character. एंड दूसरा एबिलिटी के जिस टाइम भी आप लोग व्हीकल चला रहे होगे एंड कोई भी एनिमी आप पे एम ले रहा होगा डिफॉल्ट एम, तो गाइज उसका एम आपके व्हीकल पे नहीं होगा एंड आपके व्हीकल पे एम हो भी जाएगा तो आपको गाइज 30% से डैमेज कम पड़ेगा। मतलब गाइज वुकोंग की तरह, ठीक है, आप लोग जब भी वुकोंग पे अपना डिफॉल्ट एम करते हो तो गाइज आपका एम नहीं होता है ना, उसी तरीके से जब भी आप लोग misha के साथ ड्राइव करोगे ना तो कोई भी एनिमी गाइज आप पे एम नहीं करेगा, आपके व्हीकल को डैमेज पड़ेगा बट आपको डैमेज नहीं पड़ेगा एंड आप पे एम हो भी जाएगा ना तो गाइज आपको 30% डैमेज कम पड़ेगा। मुझे पता है गाइज आपको समझ नहीं आया होगा, चलो मैं प्रैक्टिकल करके बताता हूँ। गाइज पहले मैं आपको ये टेस्ट करके बताता हूँ कि स्पीड किस टाइप से इंक्रीज करता है। सो गाइज यहाँ पे देखो मैं नॉर्मल कैरेक्टर से जीप चला रहा हूँ, देखो तो यहाँ पे जैसे मैं फास्ट जीप चला रहा हूँ तो देखो गाइज प्रति हावर से 113 की स्पीड पकड़ रहा है, ठीक है। नॉर्मल कैरेक्टर से ये जीप गाइज 113 की स्पीड से भाग रहा है, बट देखो गाइज वही जीप में misha character के साथ चला रहा हूँ तो देखो गाइज यहाँ पे प्रति हावर्स गाइज 135-34 का स्पीड पकड़ रहा है। मतलब गाइस यहाँ पे देखो 20% स्पीड इंक्रीज कर लिया, देखो 20 का ज्यादा स्पीड हो गया ना। इस टाइप से गाइस जो भी व्हीकल आप लोग चलाओगे ना misha character के साथ तो 20% एक्स्ट्रा स्पीड इंक्रीज कर लेगा। एंड गाइस देखो गाइस यहाँ पे दोनों का स्क्रीन रिकॉर्डिंग चल रहा है साथ में, देखो misha character के साथ व्हीकल कितने फास्ट पिकअप पकड़ रहा है। मतलब गाइस आपका स्पीड ना गाइस आप जैसे ही टच करोगे ना उसी टाइम आपका स्पीड डायरेक्टली पिकअप करके बहुत ही फास्ट स्पीड हो जाएगा। सो गाइस ये था फर्स्ट एबिलिटी। एंड दूसरा एबिलिटी मैं ये टेस्ट करके बताता हूँ कि कोई भी एनिमी आप पे एम करेगा तो आप पे एम कनेक्ट नहीं होगा एंड एम कनेक्ट हो भी जाएगा तो आपको 30% डैमेज कम पड़ेगा। सो गाइस यहाँ पे देखो सामने वाले एनिमी के पास misha character नहीं है तो देखो वो व्हीकल चला रहा है, तो देखो गाइस यहाँ पे मैं एम कर रहा हूँ डिफॉल्ट एम, तो देखो उसको डैमेज भी पड़ रहा है एंड देखो मैंने उसको किल भी कर लिया। मतलब गाइस नॉर्मली जब भी आप गाड़ी चलाते हो तो कोई भी एनिमी आपको आसानी से मार देता है, बट देखो गाइस वही जीप मैं misha character के साथ चला रहा हूँ तो देखो सामने वाला एनिमी मेरे को डैमेज दे रहा है, बट गाइस मेरे को एक भी गोली नहीं लग रहा है, सब व्हीकल पे डैमेज हो रहा है गाइस। इस टाइप से वर्क करता है मिशा कैरेक्टर का एबिलिटी गाइस। आपको डैमेज बिल्कुल ही नहीं पड़ेगा गाइस, आप पे बिल्कुल ही एम नहीं होगा। एंड अगर आप पे एम हो भी गया, मानो कि एम हो गया, तो वहां पे गाइस आपको 30% डैमेज कम पड़ेगा। यहाँ पे देखो मेरा गाड़ी ब्लास्ट हो गया बट मेरे को बिल्कुल ही डैमेज नहीं पड़ा। सो गाइस इस टाइप से वर्क करता है मिशा कैरेक्टर का एबिलिटी गाइस। आप लोग रैंक पुश के दरमियान मिशा कैरेक्टर का एबिलिटी यूज करते हो ना, तो फिर तो आपके लिए बेस्ट कैरेक्टर साबित हो सकता है मिशा कैरेक्टर। सो गाइस मैंने पहले भी आपको बताया था कि लास्ट स्टेप में मैं ये भी बताऊंगा कि मिशा कैरेक्टर के साथ आप लोग बेस्ट कैरेक्टर combination किस टाइप से सेट कर सकते हो। सो गाइस एक्टिव स्लॉट में आपको यूज करना है के कैरेक्टर, क्योंकि गाइस रैंक में के कैरेक्टर कितना हेल्पफुल है ये मेरे को बताने की जरूरत नहीं है। एंड तीनों पैसिव स्लॉट में, सो पहले स्लॉट में आपके पास मिशा कैरेक्टर हो गई एंड दूसरे स्लॉट में आपको यूज कर लेना है नटोरा कैरेक्टर। नटोरा कैरेक्टर क्यों? क्योंकि गाइस जिस टाइम भी आप लोग व्हीकल चलाते हो ना, उस टाइम अगर आपका एचपी लॉस होता है ना, तो गाइस हर 2 सेकंड के अंदर आपका 5 एचपी रिकवर होता है। एंड गाइस जब भी आप मिशा के साथ होगे तो व्हीकल का यूज तो करोगे ही, एंड व्हीकल का यूज करोगे तो नटोरा कैरेक्टर गाइस आपका 2 सेकंड के अंदर 5 एचपी रिकवर करेगा एंड इसका कोई लिमिट नहीं है एंड कूल डाउन टाइम भी नहीं है। एंड लास्ट स्लॉट में गाइस जो आप चाहो ना वो कैरेक्टर यूज कर सकते हो, ठीक है। सो गाइस आज के वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सो चलो गाइस बाय बाय।